तो चलिए आज बनाते हैं मटर पुलाव, वो भी मेरे स्टाइल से। यहाँ पर कुछ ऐसे लोग होंगे जिनको मटर पुलाव बनाना नहीं आता होगा तो वो इस वीडियो को देख के इजीली बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बता रखा है कि आप कैसे करके मटर पुलाव बना सकते हैं। तो जिन लोगों को मटर पुलाव बनाना नहीं आता है तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, अभी देखिए और बनाना स्टार्ट करिए। इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए चावल। चावल आप ले लीजिए। अभी मैं आपको बताऊंगी कि आपको कैसे मात्रा में चावल लेना है। तो अभी मैंने ये ऐसी रैंडमली निकाल लिया था, तो आपको इसमें से एक मुट्ठी उठाना है। मुट्ठी को ऐसा करना है कि वो अच्छे से बंद हो और दूसरी थाली में ट्रांसफ़र करना है। एक इंसान के लिए तीन मुट्ठी लगती हैं और अगर आप ज़्यादा खाते हैं या कम खाते हैं तो आप इसे कम कर सकते हैं, लेकिन एक इंसान तीन मुट्ठी के आसपास खाता है। तो मैंने यहाँ पर तीन जनों के लिए बनाया है तो उस हिसाब से मैंने ले लिया था। अब इसमें से आपको जो गंदगी होती है ना, कंकड़ वगैरह या कोई और चीज़ें, वो आपको हटा लेना है और चावल को अच्छे से साफ़ कर लेना है। ये लीजिए, मैंने चावल को अच्छे से साफ़ कर लिया है। इसमें आपको कोई कंकड़ वगैरह नहीं दिखेगा। आपको भी ऐसे ही करना है ताकि जब आप खाएं उस समय आपके मुंह में लगे नहीं और कोई भी गंदी चीज़ आपके पेट में ना जाए। अब आपको इसको वॉश करना है। उसके लिए आप इसमें पानी डाल लीजिए और जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ ना, दोनों हाथों से उठा के ऐसे मसलना है। इससे क्या होता है कि चावल अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। तो ऐसे ही आपने इसको तीन बार वॉश कर लेना है। तो एक बार मैंने कर लिया है, अब एक और बार करूँगी। वैसे ही आपको इस प्रोसेस को करना है। और यहाँ पर ना चावलों को धोने वाला जो प्रोसेस होता है वो बहुत मेन होता है। अब चावल धो दिए हैं तो मैंने यहाँ पर लिया है एक बारीक कटा हुआ प्याज और एक बारीक कटा हुआ टमाटर और थोड़ी सी मटर। मटर को आप ज़्यादा ही रखिए क्योंकि मटर पुलाव में मटर बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। अब आपने गैस में एक कुकर चढ़ा लेना है, उसमें आपने डालना है रिफाइंड ऑयल या सरसों का ऑयल भी डाल सकते हैं या फिर आप घी भी डाल सकते हैं, कोई सा भी आप डाल सकते हैं। जैसे ही वो गर्म हो जाए, अब आप बोलोगे कि यार गर्म का कैसे हमको आइडिया आएगा, तो अगर उसमें से थोड़ा सा धुआं जैसा निकलने लग गया हो तब आप उसमें दो लौंग और थोड़ा सा तड़के के लिए जीरा डाल लीजिए। जीरे को तड़कने के लिए छोड़ देंगे ऐसे ही, अभी हाई फ्लेम पे ही रखेंगे। और साथ ही मैं यहाँ पर दो कड़ी पत्ता भी डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, बट तड़के के लिए जीरा ज़रूर डालिएगा। और बाकी सबसे तो क्या टेस्ट इनहेंस हो जाता है, बहुत अच्छा लगता है। देखो जीरा अच्छे से तड़क गया है, ब्लैक हो गया है ना। अब हमने इसमें मटर डाल देनी है। मटर को डालते ही आप इसमें ज़रूर से कोई ढक्कन वगैरह रख दीजिए, क्योंकि मटर जब ऊपर को फूट के आती है तो वो छटकने लग जाती है। अगर आप चाहते हैं आपकी गैस वगैरह गंदी ना हो तब आप रख सकते हैं। और जैसे आप देख रहे होंगे हल्के फुल्के वहाँ पर मटर अभी अलग चेंज हो गया उनका कलर, तो it mean जो हमारी मटर है ना वो अच्छे से अभी पक चुकी है। और या फिर जब ये थोड़ी सी फूटने लग जाए ना मटर, तब आपको इसमें प्याज वगैरह डाल देना है। तो हमारी तो ये ऐसी पक गई है क्योंकि घर की थी तो प्याज को डाल देती हूँ इसमें। फिर इसको भी थोड़ा पकने देंगे। और जब आप प्याज को ना इसमें डालें, वैसे तो हम बारीक कटे हुई प्याज लेते हैं, बट यहाँ पर मैंने लंबी करके प्याज को काटा था क्योंकि वो ऐसे में बहुत अच्छी लगती है। तो प्याज को ज़्यादा मैं भून नहीं रही हूँ, थोड़ा सा ही मैंने भूना। अब मैं इसमें टमाटर डाल देती हूँ, साथ ही मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देती हूँ, जिससे टमाटर आसानी से गल जाए। नमक डाल के ना टमाटर बहुत जल्दी गलने लग जाता है, नहीं तो बहुत ज़्यादा टाइम लेता है ये। बस फिर इसको अच्छे से मिक्स कर देना है इसमें और थोड़ी देर इसको ऐसी हाई फ्लेम पे छोड़ देना है। तो थोड़ी देर हो चुकी है, लगभग तीन मिनट हो गए हैं इसको। अब मैं इसमें और मसाले ऐड कर देती हूँ। तो मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर और आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है इसमें। साथ में ही आप इसमें कोई और मसाले जैसे गरम मसाले वगैरह डाल सकते हैं अगर आपको चाहें तो, या कोई और मसाले। मैं आपको एक सीक्रेट पेस्ट बनाती हूँ जो मैं इसमें डालती हूँ, वो है फ्रेश क्रीम और काजू बादाम वगैरह होते हैं जो। इसमें मैंने लाल मिर्च भी डाली थी, उन सब का ये पेस्ट है। तो दो चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। इससे ना इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया आता है। तो अगर आप चाहें तो इसे डाल सकते हैं, नहीं तो इसकी जगह पे आप मैगी मसाला वगैरह कुछ और भी डाल सकते हैं। तो देखो सारी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं। अब टाइम है इसमें डालने का चावल। तो चावल हमने जो अभी धो के साइड में रखे थे उसे हमने ऐसे ही इसमें डाल देना है। सारे चावलों को अच्छे से बर्तन में डाल देंगे। अब आपने चावल को इसमें अच्छे से मिक्स कर देना है और यहाँ पर एक चीज़ मैं और आपको बताऊंगी जो मैं अक्सर करती हूँ और उससे जो मटर पुलाव है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है। तो ऐसे ही आपको लगातार मिक्स करते रहना है और आप देख रहे हो अभी अच्छे से मिक्स हो गया है। जब आपको लगे कि नीचे से तला लगने लग गया है ना, तब तक आपने इसको मिक्स करना है। नहीं तो लोग क्या करते हैं कि उसे मिक्स करते हैं सीधे कि मसाला वगैरह मिक्स हो और सीधे उसे उसमें पानी डाल देते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। और मैंने यहाँ पर डाला है एक चम्मच घी। घी मैं पहले डालती हूँ, उससे ना ये मटर पुलाव बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ऐसी ही मैं खिचड़ी वगैरह बनाती हूँ ना, उसमें भी ऐसे ही करती हूँ। तो इसको भी अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे ना, इससे क्या होगा, खिचड़ी बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। और जैसे अभी आप देख रहे होंगे, अगर आपको लग रहा होगा तो मेरा नीचे से तला ऐसा लगने लग गया है। तो अब मैं इसमें पानी डालूँगी। तो यहाँ पर मैं गर्म पानी डाल रही हूँ इसमें, आप ठंडा भी डाल सकते हैं। तो डेढ़ गिलास पानी मैंने पहले डाल दिया है अभी और फिर इसको मिक्स करा है। और साइड से ना आपने जो चावल लगे होते हैं उन्हें निकाल लेना है ज़रूर से, नहीं तो ना कभी ढक्कन लगाने में वो बाद में फिर प्रॉब्लम्स करते हैं, इसलिए उन्हें पहले निकाल दीजिए। फिर मैंने दो गिलास पानी और डाल दिया है और अब इसे बंद कर देंगे। इसमें दो सीटी आने तक वेट करेंगे। तो ऐसे मैंने रख दिया है अभी इसको।
और अभी देखिएगा सीटी आएगी, हल्का हल्का इसमें प्रेशर बनने लग गया है। ये देखिए आ गई सीटी। तो एक सीटी आएगी और फिर दूसरी दूसरी जैसी आएगी, उसके बाद आपने उसे थोड़ी सी देर ऐसी जगह रखना है, फिर गैस की फ्लेम को सीधा ऑफ़ कर देना है। दो सीटी के बाद ही जस्ट आपको ऑफ़ कर देना है, उससे ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो जलने लगेगा नीचे से। और ये लीजिए, मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। अब हमें इसकी सीटी निकलने का वेट करना है। सीटी निकलेगी ये चेक करने के लिए आप ऐसे उठाइए, ईजिली उठ रहा है, बैठ रहा है, it mean सीटी निकल गई है। अगर उसमें प्रेशर बन रहा है it means अभी सीटी नहीं निकली है। और ये देखिए, वाओ कितनी मस्त बनी है ना। मे बी आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। और ये देखिए, नज़दीक से दिखा रही हूँ कितनी ज़्यादा अच्छी बनी है ना। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आई, मेरे घर वालों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आई। आपको भी पसंद आएगी अगर आप ट्राई करेंगे तो। तो यही था मटर पुलाव बनाने की रेसिपी, बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए, वीडियो को लाइक करिएगा और उसके साथ शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी रेसिपी।